स्टार्ट करें। तो चैप्टर का नाम है मैट्रिक्स। मैट्रिक्स इसको अगर ये सिंगुलर है, अगर प्लूरल में बोलोगे तो मैट्राइसिस बोलोगे, ठीक है। तो क्या है इसमें देखो, आप लोगों को इस तरीके से मैट्रिक्स के क्वेश्चंस इस तरीके से दिए रहेंगे रो और कॉलम के फॉर्म में। किस फॉर्म में दिए रहेंगे? रो और कॉलम के फॉर्म में। जैसे मान लो दो, चार, छह, पाँच, सात, नौ, एक, चार, आठ, तीन, दो, पाँच। रो पता है ना क्या होती है? रो। रो मतलब होती है, इसको रो बोलते हैं। तो कितनी रो है इस मैट्रिक्स में? चार रो है। इस मैट्रिक्स, इस मैट्रिक्स में कितनी रो है टोटल? चार। और इस मैट्रिक्स में टोटल कॉलम कितने हैं? तीन कॉलम है। इस मैट्रिक्स में टोटल कॉलम है तीन और रो है कितनी? चार। तो मैट्रिक्स के क्वेश्चंस आप लोगों को इस फॉर्म में मिलेंगे। मतलब मैट्रिक्स इस तरीके से बना हुआ है ना, वो तो रेड और ग्रीन कलर से मैंने हाईलाइट बस किया रो और कॉलम को, बाकी ऐसे हाईलाइट किया नहीं मिलेगा। नॉर्मली आपको मैट्रिक्स के अंदर ऐसे दो बड़े ब्रैकेट और दो बड़े ब्रैकेट के अंदर ऐसे रो और कॉलम के फॉर्म में कुछ फिगर्स दिए रहेंगे। इसी को अपन क्या बोलते हैं? मैट्रिक्स। तो इसको मैं बोलूँगा कॉलम को हम रिप्रेजेंट करते हैं पहले फोर बाय थ्री मैट्रिक्स। इसको मैं क्या बोलूँगा? फोर बाय थ्री मैट्रिक्स। मतलब फोर रिप्रेजेंट करता है किसको? रो को। फोर रिप्रेजेंट कर रहा है किसको? रो। रो कितनी है? एक, दो, तीन, चार रो है ना, तो चार रो। फोर बाय थ्री मैट्रिक्स मतलब फोर रो और कॉलम कितने हैं? तीन, तो थ्री। तो ये जो आड़े आड़ी जो बनी हुई है ना, उसको रो बोलते हैं, रो। और ये जो है उसको क्या बोलेंगे? Column. Four by three matrix बोलेंगे इसको। तो इसको क्या बोलेंगे बताना तो मेरे को फिर, ये कौन सा मैट्रिक्स हुआ? हाँ, टू बाय थ्री मैट्रिक्स, क्योंकि यहाँ पे दो रो है और कॉलम कितने हैं? तीन। और इसको क्या बोलूँगा? टू बाय टू मैट्रिक्स, ठीक है। तो इस तरीके से कभी-कभी क्वेश्चन में आप लोगों को दिया रहता है।
अब इस चैप्टर से आप लोगों को प्रैक्टिकली भी अपडेट रहना है, मतलब जितने भी प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हैं उसका आप लोगों को नॉलेज रखना है, पहला। दूसरा, इस चैप्टर से थ्योरी आती है। थ्योरी एकदम एक ही थ्योरी है इस पूरे चैप्टर में कि मैट्रिक्स क्या होता है और मैट्रिक्स के टाइप्स कितने होते हैं। तो अगर आप लोग देखोगे तो मैट्रिक्स की मीनिंग अगर देखोगे तो मैट्रिक्स के टोटल है ना आप लोगों को चौदह टाइप के मैट्रिक्स पढ़ने हैं, चौदह टाइप के मैट्रिक्स। तो मैं थ्योरी की अभी बात नहीं कर रहा हूं, थ्योरी के क्वेश्चंस मैं अलग से प्रोवाइड कर दूंगा। हम नॉर्मली एक क्वेश्चन बनाना स्टार्ट करते हैं, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो क्वेश्चन नंबर वन, इनके क्वेश्चन का पीडीएफ मैं आप लोगों को नेक्स्ट क्लास से दिखाना चालू कर दूंगा। अभी मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं, वैसे इसके क्वेश्चन ज्यादा बड़े बड़े होते नहीं, इसलिए लिखने में ज्यादा टाइम लगेगा नहीं। ए इज इक्वल टू, बस ये सवाल है। मैट्रिक्स दो है यहां पर, एक मैट्रिक्स है ए और दूसरी मैट्रिक्स है कौन सी, बी। अभी मैंने कोई नियम कानून कुछ नहीं बताया है, बस मैंने डायरेक्ट क्वेश्चन लिख दिया एक। मैट्रिक्स ए क्या बोलता है, A is equal to X plus Y, A is equal to X plus Y, first ये वाला फर्स्ट एलिमेंट है इस मैट्रिक्स का, फिर जेड, फिर वन और एक्स माइनस वाई ये है, और B is equal to three two one seven, ये दो अलग अलग मैट्रिक्स है। और इसकी मदद से आपको कैलकुलेट करना है एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू और जेड की वैल्यू। नहीं, ठीक है। अब इधर सुनो, अपने को क्या करना है, find the value of, find the value of X, Y and Z. अच्छा, क्वेश्चन में एक चीज और लिखी है, मैं लिख, मैं वो लिखना भूल गया हूं। If, if A is equal to B, ये कंडीशन डली हुई है, A is equal to B. चलो सॉल्यूशन बनाते हैं, इधर देखो ध्यान से। A is equal to B बोल रहा है, मतलब ए की वैल्यू कितनी है भाई, ये ए की वैल्यू है और ए की वैल्यू ले लिए और बी की वैल्यू कितनी है? ये। क्वेश्चन बोलता है कि ए और बी जो है दोनों इक्वल है। तो ए और बी इक्वल है, ठीक है। अब हम ए और बी के बदले ए की वैल्यू और बी की वैल्यू रख दिए। तो कभी भी दो मैट्रिक्स जब इक्वल हो जाते हैं ना तो हमेशा क्या होता है, जो सामने वाला जो होता है ना, इसके करस्पॉन्डिंग क्या है, ये है। तो x plus y is equal to three हो जाएगा। Z is equal to क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। वन इज इक्वल टू क्या है, वन, और x minus y is equal to क्या हो जाएगा, सेवन। तो चलो इक्वेशंस इक्वेशंस बना रहे हैं। तो x plus y is equal to क्या हो जाएगा, थ्री, ये equation number one. Z is equal to two, ये equation number two. One is equal to one, ये कोई इक्वेशन है ही नहीं, इसको लिखने की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि वन is equal to one है। X minus y is equal to seven, ये आ जाएगा इक्वेशन नंबर थ्री। क्वेश्चन में बोलता है x, y और z की वैल्यू निकाल कर बताओ। Z की वैल्यू तो ऑलरेडी निकली हुई है, निकालने की ज़रूरत है और नहीं, तो z की वैल्यू निकल चुकी है। तो हमको बात करनी है x और y की। तो कौन कौन सी इक्वेशन में x और y आया है बोलो, इक्वेशन वन और थ्री में। चलो from equation one and three, equation एक और तीन में से x plus y is equal to क्या था, थ्री, और x minus y is equal to seven. अब इसको ध्यान से देखो, ये दो इक्वेशन आ गए हमारे सामने। अब हम ऐसा क्या करें, या तो हमको x को काट देना है या तो y को काट देना है। X को काटोगे तो y की वैल्यू मिल जाएगी और y को काटोगे तो x की वैल्यू मिल जाएगी। तो मैं किसको काटूं आप लोग बोलो? <coughs> किस?
हाँ प्लस माइनस कट जाएगा। प्लस माइनस माइनस
हाँ देखो, किसी किसी को इसमें डाउट है। क्या होता है जब दो मैट्रिक्स बराबर हो जाते हैं ना, दो मैट्रिक्स मतलब ए मैट्रिक्स और बी मैट्रिक्स बराबर हो गए, तो ए की वैल्यू ये थी और बी की वैल्यू ये थी, तो ए का जो पहला आइटम है, ए का इस मैट्रिक्स का जो पहला आइटम है वो अगले मैट्रिक्स के पहले आइटम के बराबर होगा। मतलब x plus Y की जो वैल्यू होगी वो कितनी आएगी, थ्री। ए मैट्रिक्स का जो दूसरा आइटम है वो बी मैट्रिक्स के दूसरे आइटम के बराबर होगा। इसका जो तीसरा आइटम है वो तीसरे आइटम के बराबर होगा, इसका जो चौथा आइटम है वो चौथे आइटम के बराबर होगा, मतलब उसके जस्ट सामने वाला।
आई बात समझ में? तो इसके बेस पर हमने क्या बना लिया? इक्वेशन बना लिया। मतलब x plus y is equal to three, z is equal to two, one का one is equal to one होता है तो लिखने की जरूरत है नहीं, ठीक है। और x minus y is equal to क्या आ गया? सेवन। तो हमने इस बेसिस पे तीन इक्वेशन बना लिए, ठीक है। अब तीन इक्वेशन में देखोगे तो सेकंड नंबर का जो इक्वेशन है उसमें लिखा है z is equal to two, आगे कुछ करने का जरूरत है नहीं क्योंकि तो वैल्यू निकल ही गई। अब बचता है इक्वेशन वन और इक्वेशन थ्री। इसमें से अपने को क्या करना है, अगर हम x को काट देंगे तो y की वैल्यू निकल जाएगी और y को काट देंगे तो किसकी वैल्यू निकल जाएगी? X। देखो y ऑलरेडी कट रहा है, ये दोनों को हम क्या कर रहे हैं? ऐड करेंगे। क्या करेंगे? ऐड कर दो। तो ऐड कर दोगे तो x प्लस x कितना हो जाएगा? Y माइनस y करोगे तो माइनस से तो कट जाएगा ना, ये y माइनस y कट गया, और, और थ्री और सेवन कितना हो जाएगा दोनों मिलके? तो x is equal to कितना हो जाएगा? टेन अपॉन टू। तो x की वैल्यू आ जाएगी कितनी? बस x की वैल्यू निकल गई फाइव। अब x की वैल्यू अपने को पता चल गई फाइव, किसी भी एक इक्वेशन में x की वैल्यू रख दो, y की भी वैल्यू मिल जाएगी आपको। अब देखो x की वैल्यू हमको मिल गई, यहां पर लिख रहे हैं हम putting value of x in equation number, equation number one में भी रख दो तो भी आंसर आ जाएगा, थ्री में रख दो तो भी आंसर आ जाएगा। तो इक्वेशन वन क्या बोलता है भाई? X plus y is equal to three, तो x कितना है पांच, plus y is equal to कितना आएगा? थ्री ही होगा। Therefore y is equal to three minus five, तो y is equal to क्या आ जाएगा? माइनस टू। तो आंसर, तीन आंसर पूछा था, x is equal to कितना आया? पांच, y is equal to कितना था? माइनस दो, और z is equal to कितना है? Zero, sorry one, uh, two, two, z is equal to कितना आएगा? टू। ये आपका कंप्लीट सॉल्यूशन है इस क्वेश्चन का। ऑनलाइन वालों स्क्रीनशॉट ले लो, ऑफलाइन वालों इसका फोटो लेना चाहते हो तो ले लो, नहीं तो पीडीएफ में आप लोगों को शेयर कर दूंगा। आई बात समझ में? <clears throat> हाँ, बस इतना ही है, इससे नीचे कुछ नहीं है। <clears throat> किसी को डाउट है इसमें? देवेंद्र? <clears throat> चलो आगे बढ़े अब। ठीक, चलो एक क्वेश्चन और बनाते हैं अपन। हाँ एक क्वेश्चन और बनाते हैं, देखो। Find the value of X, Y, Z and W. Find the value of X, Y, Z and W so that matrix A and B may be equal. मतलब मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी जो है वो क्या है, इक्वल है। तो मैट्रिक्स ए कितना है? मैट्रिक्स ए बोलता है x plus y two z plus W, x minus y z minus W, और यहाँ पर बी मैट्रिक्स है थ्री फाइव वन और फोर। ये क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है ये भी। इससे अपने को काहे काहे की वैल्यू निकालनी है, एक्स की, वाई की, जेड की और डब्ल्यू की। और बोलता है ए और मैट्रिक्स बी जो है इक्वल है। चलो हम जानते हैं कि जब मैट्रिक्स इक्वल हो जाती है तो उनकी जो करस्पॉन्डिंग सामने वाली जो वैल्यू होती है उसकी इक्वेशन बन जाती है। मेरा बोलने का मतलब यह है A is equal to B अगर है तो x plus Y ये पूरा दोनों मैट्रिक्स भी आपस में इक्वल होगा, मतलब ये is equal to ये, ठीक है, ये is equal to ये, मतलब ये बराबर ये, ये बराबर ये, ये बराबर ये और ये बराबर ये। चलो इक्वेशन बना लेते हैं हम। X plus y is equal to three, ये कौन सा इक्वेशन हो गया, equation one. Two z, two z plus W is equal to five, ये हो गया आपका equation number two. X minus y is equal to होगा वन और z minus W is equal to होगा फोर। ये equation number three, equation number four. बस अब अपने को क्या करना है, x y z w चारों की वैल्यू निकालनी है। तो ऐसे हम है ना कोई भी कोई इक्वेशन को उठा नहीं सकते। इसमें देखो एक्स वाई आया है और इसमें भी क्या आया है, एक्स वाई। तो हम एक्स और वाई की वैल्यू निकालने के लिए इक्वेशन नंबर वन और थ्री का सहारा लेंगे, ठीक है। और इसमें देखो जेड और डब्ल्यू आया है और इसमें भी क्या है, जेड और डब्ल्यू। तो जेड और डब्ल्यू की वैल्यू निकालने के लिए हम इक्वेशन नंबर टू और फोर का सहारा लेंगे, ठीक है। तो चलो from equation one and equation three, equation one और इक्वेशन थ्री में से x plus y is equal to three और x minus y is equal to क्या था, वन। ऐसा क्या करूं जिससे एक कट जाएगा बाकी की वैल्यू आ जाएगी। कुछ करने की जरूरत नहीं है, प्लस कर दे बस, प्लस प्लस करने से ये हो जाएगा टू एक्स और वाई वाई क्या हो जाएगा आपस में, ये कट जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा four. Therefore x is equal to कितना आ गया, टू। अब x की वैल्यू पता चल गई टू, इक्वेशन नंबर वन में या फिर इक्वेशन नंबर थ्री में x की वैल्यू रख दो तो आपको y की भी वैल्यू मिल जाएगी। कर दे, putting value of x in equation number किसमें रखूं, वन में रखूं कि थ्री में रखूं, ठीक वन। तो वन क्या बोलता है, x plus y is equal to three, तो x कितना था two, two plus y is equal to क्या आएगा three, therefore y is equal to three minus two, तो y is equal to क्या आ गया, वन आ गया। तो देखो x की और y की वैल्यू निकल गई। अब अपने को क्या करना है, z और w को पकड़ना है। तो z और w के लिए कौन कौन से इक्वेशन बैठे हमारे पास, टू और फोर। तो लिखोगे यहाँ पे from equation number two and four, equation number two and four. Equation number two कहाँ है, two z plus w, two z plus w is equal to कितना था, फाइव, और दूसरा क्या था, z minus w. तो अब इसमें मेरे को है ना w को काट दो, इस दोनों को जोड़ दो, तो two z plus z is equal to कितना हो जाएगा, थ्री जेड, और w w तो कट गया आपस में, प्लस डब्ल्यू माइनस डब्ल्यू, और ये कितना हो जाएगा, पांच और चार नौ, ये थर्टी टू नहीं है ना, थ्री जेड है, ये हो जाएगा नौ। तो z is equal to nine upon three करोगे तो कितना आएगा, आई बात समझ में? Z is equal to क्या हो जाएगा? थ्री। अब अपने को Z की वैल्यू को इक्वेशन टू में रख दो या फिर फोर में रख दो, आपको W की वैल्यू मिल जाएगी। पुटिंग वैल्यू ऑफ, मतलब Z की वैल्यू को रखेंगे तो W की वैल्यू निकलेगी। Putting value of Z in, अब इसको कौन से इक्वेशन में रखूं? तो इक्वेशन फोर क्या है? Z minus W is equal to four. तो Z कितना था? Three minus W is equal to four. तो minus W is equal to क्या होगा? फोर माइनस थ्री। तो minus W is equal to क्या हो जाएगा? माइनस वन हो जाएगा, नहीं सॉरी वन हो जाएगा, तो वन होगा, अरे यार वन होगा। अब इसका W माइनस की वैल्यू आई है तो अपने को प्लस W लाना है, तो both side multiply by minus करेंगे। दोनों साइड को जब हम माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका माइनस कट जाएगा और इस, इसके सामने माइनस आ जाएगा, तो W is equal to क्या हो जाएगा? माइनस वन। थोड़ा सा डिफिकल्ट लगा, हाँ वो भी हो सकता है, मतलब वही आएगा घुमा फिरा के, क्योंकि यहाँ पे तीन को ले जा रहे हो तो माइनस डब्ल्यू रह गया, ठीक है, तो माइनस डब्ल्यू को रहने दो बेचारे को यहाँ पे, तो ये वन आ गया। आ, समझ नहीं आया बोल रहे हैं। अच्छा एक काम करते हैं, फोर के बदले हम है ना इक्वेशन नंबर कौन से में रखवा देते, वैल्यू टू में रखवा देते, इक्वेशन नंबर टू में रखवा देते। चलो इक्वेशन नंबर टू क्या है बोलो? Two Z plus W is equal to five. तो टू इंटू जेड की वैल्यू कितनी है? Three, plus W is equal to कितना है? फाइव। टू इंटू थ्री कितना होगा? सिक्स प्लस डब्ल्यू कितना होगा? तो W is equal to five minus six, तो W is equal to कितना आया? ये भी घुमा फिरा के कितना है? माइनस वन आया, ठीक है। इक्वेशन नंबर फोर लेने कौन बोला था मालूम है? देव। और वो क्या सोच के बोला था मालूम है? कि यहाँ पे छोटा सा दिख रहा है, इजी है वो, मैं, मैं मेरे को अब क्लियर है सबको? चलो एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखो कितना बड़ा है, कहां से? यहां से है। तो ऑनलाइन वालों अगर आप लोगों को ये ब्लर दिख रहा होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, इसका पीडीएफ भेज दूंगा और आप लोग इसका फोटो ले लो। हाँ ग्रुप में मैं जो वाला b.com वाला ग्रुप है ना उसमें भेजते जाऊंगा पीडीएफ, ठीक है, डेट डाल के, ठीक है, डेट डाल के और सब्जेक्ट, जैसे maths है तो आज कौन सी तारीख है? सोलह फरवरी, तो सोलह जीरो दो दो हजार चौबीस maths, सोलह जीरो दो दो हजार चौबीस अकाउंट, ऐसा करके भेज दूंगा मैं, ठीक है।
चलो मैं एक होमवर्क दे रहा हूँ आप लोगों को, होमवर्क करके आना है। होमवर्क करना सबके लिए कंपलसरी है, नहीं तो आपको कसम है अगली पार्टी की, अगली पार्टी की।
नहीं।
अरे मतलब अगली पार्टी मतलब आप जिसको सबसे ज्यादा मोह माया करते हो, आपके मदर फादर हो सकते हैं वो, मतलब आपके पेरेंट्स हो सकते हैं। चलो एक क्वेश्चन नोट करो, होमवर्क है आज का। हाँ, इफ एक्स, चलो तो ये आप लोग then find the value of x, y, z and w, ठीक है। हाँ ये सबके लिए होमवर्क है भाई। चलो ये होमवर्क है आप लोगों का। इधर बात धीरे धीरे। चलो कल की क्लास में अपन इसके आगे बढ़ेंगे और मैं नए कॉन्सेप्ट करवाऊंगा, और ये चैप्टर ज्यादा दिन का नहीं है, दो चार दिन के अंदर खत्म भी हो जाएगा, ठीक है। डिपेंड करेगा कि आपकी क्वेश्चन सॉल्व करने की स्पीड कितनी है, ठीक है। तो अभी मैं क्लास ओवर कर रहा हूं, फिर अपन नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। किसी को कोई डाउट होगा तो मेरे से बाद में पूछ सकते हैं।